मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है हमारे channel SK Sonu tech world में। दोस्तों, आप सभी को बता दूं कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा स्नातक पार्ट वन सत्र उन्नीस बाईस में नामांकन को ले प्रधान सचिव से मिले जदयू के नेता शैलेंद्र प्रताप सिंह। उन्होंने क्या कुछ कहा प्रधान सचिव से, इसके बारे में हम आज पूरी डिटेल के साथ जानेंगे। तो बताने से पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी को दबाएं ताकि जो भी नई नोटिफिकेशन आता है जेपी यूनिवर्सिटी से सबसे पहले मैं बताने की जरूर कोशिश करूंगा। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। क्या कुछ कहा जदयू के नेता शैलेंद्र प्रताप ने, चलिए जानते हैं। राजभवन के प्रधान सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा से जदयू के वरीय नेता शैलेंद्र प्रताप सिंह ने गुरुवार को मुलाकात की। उन्होंने प्रधान सचिव को बताया कि स्नातक प्रथम खंड सत्र उन्नीस बाईस में नामांकन को लेकर चार दिनों से लगातार विश्वविद्यालय कैंपस में अनिश्चितकालीन अनशन चल रहा है। 15 अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को विश्वविद्यालय गया था। छात्रों की समस्याओं के बारे में जाना तो पता चला कि नामांकन पर रोक लगी थी, उसे विश्वविद्यालय प्रशासन ने हटा लिया है और चतुर्थ मेधा सूची का प्रकाशन में पंद्रह सौ पैंसठ छात्र छात्राओं का नाम नामांकन के लिए निकाले हैं, लेकिन इससे छात्र संतुष्ट नहीं हैं। छात्रों के द्वारा जो मुझे बतलाया गया कि उसकी प्रमुख मांग है कि चतुर्थ मेधा सूची के प्रकाशन राज्य सरकार द्वारा स्वीकृत सीटों के अनुसार की जाए। 9000 से अधिक स्वीकृत सीटों पर जिस पर आवेदन नहीं आया है उसे स्वीकृत सीट के अनुसार sport admission करने की घोषणा की जाए या जो छात्र छात्राएं आवेदन किए हैं उन्हें विषय चेंज करके उस विषयों में नामांकन लेने का आदेश दिया जाए। इन समस्याओं को प्रधान सचिव ने ध्यान से सुना और सहानुभूतिपूर्वक विचार करने की बात कही। उन्होंने सत्र नियमित करने के भी बात दोहराई। तो दोस्तों, जो भी कोई नई नोटिफिकेशन आता है तो हम आपको जरूर बताने की कोशिश करेंगे। तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास जरूर इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।